नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा 2018 को लेकर सात बजे की बड़ी खबर, परीक्षा तिथि अब बदलना तय। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल के ऊपर पहली बार पधारे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। जी हाँ दोस्तों, स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा 2018 को लेकर आज सोलहवें दिन भी राजस्थान यूनिवर्सिटी में धरना प्रदर्शन जारी है। वहीं कई लोगों ने आठ दिन से आमरण अनशन कर रखा है। शिक्षा मंत्री ने पहले ही कह दिया था कि परीक्षा तय समय पर होगी, लेकिन धीरे धीरे शिक्षा मंत्री के स्वर है वो बदलने लगे हैं और आज उन्होंने बहुत ही बड़ी घोषणा की है कि आरपीएससी ने सही समय पर यह परीक्षा घोषित नहीं की, इसी वजह से आंदोलन हो रहे हैं और जल्द ही इसके ऊपर संज्ञान लिया जाएगा। तो दोस्तों देख लेते हैं क्या है पूरी खबर। जी हाँ दोस्तों, फर्स्ट ग्रेड एग्जाम 2018 शिक्षा मंत्री ने कहा आरपीएससी ने गलत एग्जाम डेट घोषित की, तभी तो धरना प्रदर्शन हो रहा है, लेकिन हम आरपीएससी पर दबाव नहीं बना सकते, सिर्फ बोल सकते हैं कि एग्जाम डेट आगे बढ़ाओ। फाइनल फैसला दीपक उत्प्रेती का मतलब आरपीएससी के सामने सरकार कुछ नहीं है। तो दोस्तों आप देख रहे हैं, शिक्षा मंत्री ने स्वयं ने कहा है कि हमारा काम था विज्ञापन जारी करना और पदों के विषय में उनको बताना, लेकिन ये आयोग का काम है कि परीक्षा अब ली जाए या आगे ली जाए। तो दोस्तों आप देख रहे हैं शिक्षा मंत्री के स्वर है वो बदलने लगे हैं, तो मान के चलो परीक्षा है वो जुलाई 2020 में ही होगी। और मैं आपको बता दूं, कल 16 दिसंबर को 9 बजे आपको राजस्थान यूनिवर्सिटी में सभी को पधारना है। लगभग बीस हज़ार स्कूल व्याख्याता की तैयारी करने वाले स्टूडेंट हैं वो राजस्थान यूनिवर्सिटी के अंदर पधार रहे हैं और निश्चित तौर पर प्रशासन को झुकना पड़ेगा और कल शाम तक ही आयोग है वो प्रेस नोट भी जारी कर सकती है। तो दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है कि कल 16 दिसंबर को राजस्थान यूनिवर्सिटी में 9 बजे आप सभी को पधारना है। दोस्तों जैसी ही कोई नई अपडेट होगी तो आपको वीडियो के माध्यम से सूचित कर दिया जाएगा। मेरे द्वारा बताई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।